नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जो मेरे स्क्रीन पे देख रहे हैं इस टाइप का जो Hair Animation होता है उसको हम कैसे क्रिएट करते हैं, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक मैं कोर्स दिखा रहा हूँ जो कि यूडेमी पे है। मैंने अभी इस पे दो कोर्स लगाया हूँ जिसमें कि आप Animate CC देख सकते हैं और यहाँ पे कार्टून एनिमेटर 4 है, दोनों का कोर्स यहाँ पे मिल जाएगा। जिसमें कि अगर आप Animate CC में अगर जाते हैं, यहाँ पर अगर Animate CC में आते हैं तो यहाँ पे देखिए इसका प्राइस जो है 1799 रुपया है, लेकिन आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो ये जो है 499 रुपये में हो जाएगा। इसका जो कूपन कोड है आप जो है Shanvi499 डाल सकते हैं। इस, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहाँ पे कूपन कोड भी दिया हुआ है। इस पर अगर अप्लाई करते हैं तो आपको इसको 499 रुपये में आप इसको ले सकते हैं। इसका जो है आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मैंने चार डिवाइड किया हूँ चार सेक्शन में, जिसमें कि इंट्रोडक्शन है, कार्टून को कैसे क्रिएट करेंगे, इसको Animation करने के लिए क्या-क्या ज़रूरत पड़ता है, और एक मैं छोटा सा जो है स्टोरी भी क्रिएट करके दिखाया हूँ। आप देख सकते हैं इसके अंदर जो है आपको सभी टाइप का जो है वीडियो आपको मिल जाएगा। स्टेप बाय स्टेप क्रिएट किया गया है, जिसमें कि आप देख सकते हैं 40 वीडियो इसमें है और 9 घंटे का करीबन इसमें वीडियो अपलोडेड है। आप इसको चेकआउट कर सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको इनरोल कर सकते हैं। इसी तरह से अगर बात करते हैं कार्टून एनिमेटर 4 का, तो इसमें अगर हम जाते हैं, अगर इसमें जाते हैं हम यहाँ पे, तो इसमें भी देखिए यहाँ पे जो है आपको पूरे तरीके से जो है स्टेप बाय स्टेप जो है मिल जाएगा स्ट्रक्चर। और यहाँ पे देखिए इंट्रोडक्शन में हमने वीडियो बनाए हैं, कार्टून को कैसे क्रिएट करते हैं, जैसे कैरेक्टर बनाना हो किस टाइप से बनाते हैं, उसके बाद जो है Animation कैसे करते हैं, उसके बाद जो है उसको सीन्स को कैसे क्रिएट करते हैं, हर टाइप का यहाँ पे जो है क्रिएट किया गया है। इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और वहाँ पे कूपन कोड दिया हुआ है Shanvi499, तो इसको अप्लाई अगर करते हैं तो ये भी आपको 499 में आपको मिल जाएगा। तो ये था दोस्तों कोर्स, अगर आपको अच्छा लगता तो आप इसको इनरोल कर सकते हैं। चलिए हम टॉपिक पे वापस आते हैं और आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा इसका जो हेयर है उसको हम कैसे एनिमेट करते हैं। तो सबसे पहले तो हम इसको जो है क्रिएट करेंगे और इसका जो Animation है हम लाइन से करेंगे, हम लाइन ड्रॉ करेंगे और उसको हम Animation करेंगे। तो हम इसके अंदर जाते हैं और इसके अंदर जाने के बाद यहाँ पे मैं हेड के अंदर आया हूँ। हेड के अंदर आने के बाद आप देखिए यहाँ पे जो है एक हेयर का लेयर बना हुआ है, आप देख सकते हैं हेयर का लेयर बना हुआ है। हम इसके अंदर जाते हैं, इससे अंदर जाने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको मैं क्रिएट करूँगा लाइन से। अभी यहाँ पे देख सकते हैं ये शेप में बना हुआ है, लेकिन हमें जो है इसको लाइन में क्रिएट करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक न्यू लेयर क्रिएट करते हैं। न्यू लेयर क्रिएट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे पेन Tool लेते हैं, पी प्रेस करते हैं और एक एक करके हम पहले लाइन को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको इस टाइप से ड्रॉ करता हूँ। इस टाइप से मैंने ड्रॉ किए। एस्केप प्रेस करेंगे और इसको मैं क्या करूँगा, इसका जो लाइन अभी दिख नहीं रहा तो इसका लाइन का कलर जो है हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं, जो कि लाइन हमें जो है दिखे और जिसके लिए मैं इसको एडिट भी कर सकता हूँ। उसके बाद हम फिर से पी प्रेस करते हैं और इस बार हम इसको ड्रॉ करेंगे इस टाइप से। उसके बाद एस्केप प्रेस करते हैं और फिर से पी प्रेस करते हैं। इस टाइप से ड्रॉ किए, एस्केप प्रेस करते हैं, फिर से पी प्रेस करते हैं, एस्केप प्रेस करते हैं, पी प्रेस करते हैं। इस बार हम इसको ड्रॉ करेंगे। इस टाइप से जो है मैंने इसको लाइन को ड्रॉ किया हूँ और इसको मैं थोड़ा सा एडिट कर लेता हूँ जो कि सही से हमारा जो है हेयर इस क्रिएट हो जाए। ये हमारा लाइन क्रिएट हो गया कुछ इस टाइप से। अब मैं क्या करूँगा, इस लाइन को जो है जिस टाइप से हेयर है उस टाइप से हम क्रिएट करेंगे। इसको मैं थोड़ा सा और ऊपर की ओर कर लेता हूँ। हमारे पास देखिए एक Tool यहाँ पे है विड्थ Tool करके, इसका शॉर्टकट कमांड you होता है। इस पे हम जो है क्लिक करते हैं। अगर आपको ये शो यहाँ पे नहीं हो रहा है तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं तो ये यहाँ पे आपको शो होता है। इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। यहाँ पे हम यहाँ से विड्थ Tool लेते हैं और इसको मैं यहाँ से क्या करूँगा, थिकनेस को कुछ इस टाइप से बढ़ाऊँगा। देखिए कुछ इस टाइप से, ये देखिए आपको हेयर का जो है इस टाइप से आपको स्ट्रक्चर मिल गया है। और इसी टाइप से इसको क्लिक करते हैं। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इस लाइन को सेलेक्ट करते हैं यहाँ से और मैं इसकी विड्थ को इस टाइप से बढ़ा देता हूँ। और उसी टाइप से हम जो है एक एक करके सभी को हम यहाँ से इस टाइप से हम बढ़ा देते हैं, जो कि हेयर का जो है शेप क्रिएट हो जाए। इसी टाइप से हम इसको भी बढ़ा देते हैं और यहाँ से मैं इसको भी इस टाइप से बढ़ा देता हूँ। यहाँ से मैं इसको और थोड़ा सा मोटा कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं इसका जो हेयर है कुछ इस टाइप से इसमें ड्रॉ हो गया। अब मैं क्या करूँगा, इसका सभी का कलर जो है हम ब्लैक करेंगे और जो ये जो लेयर है इसको मैं यहाँ से हटा दूँगा। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से मैं ऑफ कर देता हूँ और हम इसका कलर जो है यहाँ से चेंज करते हैं सभी को। इसका जो है ऑब्जेक्ट में जाते हैं और इसका कलर हम कर देते हैं ब्लैक। और इसके बाद बाहर जाते हैं और बाहर जाने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ से मैं इसको अभी डिलीट कर देता हूँ और आप देख सकते हैं इसका जो हेयर है कुछ इस टाइप से क्रिएट हो गया है। अब हम इसको जो है Animation करेंगे। Animation कैसे करते हैं, अब जैसे थोड़ा सा मैं इसको इस टाइप से कर लेता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा लाइन है तो हम इसको कुछ इस टाइप से हम थोड़ा सा और एडिट कर लेते हैं इस टाइप से। ये जो है हमारा हेयर कुछ इस टाइप से क्रिएट हो गया, आप देख सकते हैं। अब मैं इसको जो है Animation करूँगा। Animation के लिए क्या करते हैं हम, यहाँ से हमारे पास जो है आप देखिए 40 फ्रेम तक हमको इसको Animation करना है, तो हम 20 फ्रेम पे इसको मैं 40 फ्रेम तक ले, लेता हूँ और यहाँ से मैं 20 फ्रेम पे क्रिएट करता हूँ। एफ सिक्स लगाते हैं यहाँ पे, एक मैं 20 फ्रेम पे एफ सिक्स लगाऊंगा, एक मैं 30 पे लगाऊंगा। मैंने 10, 20 और 30 पे फ्रेम पे एफ सिक्स लगाया और यहाँ पे एक एफ सिक्स लगाता हूँ इस टाइप से। हमें जो है सिर्फ इसको Animation करना है जो 10 फ्रेम पे है, इसको Animation करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इस पर क्लिक करते हैं और मैं यहाँ से राइट बटन क्लिक करता हूँ और शेप ट्विन लगा देता हूँ और यहाँ पे आते हैं और इसको मैं Animation करूँगा। तो we press करते हैं यहाँ से, देखिए यहाँ से सिलेक्शन Tool लेते हैं, वी प्रेस शॉर्टकट कमांड होता है। इसको हम Animation करेंगे तो किस हिसाब से करते हैं, देखिए इस हिसाब से हम इसको एडिट करेंगे। इस टाइप से हमने इसको एडिट कर दिया। देखिए इसको Animation जो है कुछ इस टाइप से हो गया है और इसी टाइप से हम इसको भी Animation करेंगे। इस टाइप से हम इसको एडिट कर देते हैं और इसको भी हम इसको ऊपर की ओर करते हैं इस टाइप से, और इसको भी हम ऊपर कर देते हैं। इसको मैं नीचे की ओर करता हूँ और इसी टाइप से हम इसको भी नीचे की ओर करेंगे। इस टाइप से जो देखिए इसमें Animation हो गया है, आप देख सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, इसको मैं सेम यहाँ से फिर से राइट बटन क्लिक करता हूँ और क्रिएट शेप ट्विन कर देता हूँ। अभी देखिए यहाँ पे इस टाइप से Animation हुआ और फिर से ये इस टाइप से बन जाएगा। अब मैं क्या करूँगा, ये जो फ्रेम है ऑल्ट प्रेस करते हैं और इसको ड्रैग करके मैं यहाँ पे रखूँगा, ठीक है, और इसमें भी मैं क्लासिक ट्विन लगा देता हूँ। अब ये हमारा जो Animation है प्रॉपर इस टाइप से Animation हो गया है। अब हम बाहर जाते हैं, बाहर आने के बाद हम इसको यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप से Animation इसमें हो गया है।
अब हम इसके बाहर जाते हैं और हमारे पास जो है इसमें walkanimation ऑलरेडी लगा हुआ था। अब हम क्या करेंगे, इसके हम बाहर जाते हैं और यहाँ पे हम 40 फ्रेम क्रिएट कर चुके हैं और कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो बाल का जो Animation है कुछ इस टाइप से Animation हो गया है, लेकिन इसमें देखिए कुछ कट कट के आ रहा है, तो हम उसको सही करेंगे। कहाँ पे इशू हो रहा है, तो हम इसके बाहर जाते हैं और ये जो है यहाँ पे कट रहा है, देखिए। तो हम इसके अंदर जाते हैं, इसमें देखते हैं पहले सही से हो रहा है कि नहीं। यहाँ से हमारा सही हो रहा है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, प्रॉब्लम यहाँ पे है। अब देखिए यहाँ से ये कट रहा है, यहाँ पे देखिए बाल जो हमारा है देखिए इस पॉइंट पे कट रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद मैं राइट बटन क्लिक करूँगा, यहाँ से करूँगा सिम सिंक्रनाइज सिंबल, इस पर क्लिक करते हैं। अब हमारा जो है देखिए कटना शुरू बंद हो गया है और अब हम कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो है बाल का Animation कुछ इस टाइप से हो गया है। तो दोस्तों इस टाइप से कोई भी जो कैरेक्टर होते हैं उसके जो बाल होते हैं उसको आप Animation करा सकते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए thank you.